अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back to my channel, welcome back to my another new video. आज मैं आप लोगों के लिए एक टी टाइम स्नैक लाई हूँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही जल्दी फटाफट बन के ये तैयार हो जाता है। इस बरसात का मौसम में अगर गर्मा गर्म इसी तरीके का नाश्ता मिल जाए तो बिल्कुल मज़ा आ जाए। तो मेरे वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके आप लोग बनाएँगे तो बिल्कुल आप लोगों का जो है परफेक्ट बनेगा। तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो इसके लिए जो है पहले इसका डो तैयार करते हैं। उसके लिए मैं जो है यहाँ पर एक कप मैदा ले लिया हूँ और उसमें जो है कुछ ड्राई मसाला ऐड करना है, जैसे कि नमक, और उसी के साथ में डाल रही हूँ अजवाइन फ्लेवर के लिए। इसको हाथों से थोड़ा सा क्रश कर लेना है, इससे जो इसका फ्लेवर बिल्कुल निकलता है। अब जो है डाल देना है कलौंजी, इससे जो है एक बहुत ही उम्दा फ्लेवर आता है, तो कलौंजी को भी ज़रूर डालिए स्किप ना करते हुए। तो पहले जो है अच्छी तरह से ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करना है, उसके बाद जो है दो चम्मच तेल डालना है इसके अंदर, ताकि एक अच्छा सा मैदे को जो है मोयन मिल जाए और बिल्कुल क्रंची और खस्ता जो है हमारा मिनी samosa या फिर फ्लावर samosa बनके तैयार हो जाए। मोयन को हाथों में मुट्ठी डाल के देख लेना, अगर मुट्ठी बंद रही है तो बिल्कुल परफेक्ट मोयन है। आप जो है थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाना है, नॉर्मल चपाती के लिए जैसा बनाते हैं रोटी चपाती पूरी के लिए उसी तरीके का हमको डो तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर डो तैयार है, चलिए इसको साइड में छोड़ देते हैं, इसका स्टफिंग तैयार करते हैं। स्टफिंग के लिए यहाँ पर मैं चार उबले हुए आलू को ले लिया हूँ, उसका छिलका मैंने निकाल लिया है। अभी जो है मैं मैशर की मदद से इसको बहुत ही अच्छी तरह से मैश कर रही हूँ। अगर आपके पास मैशर नहीं है तो आप लोग हाथों की मदद से ही कर सकते हैं। मैशर की मदद से इसलिए कर रही हूँ ताकि बिल्कुल भी लम्स ना रहे। तो चलिए कुछ ड्राई मसाला ऐड करते हैं, जैसे कि यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आप लोग अपने तीखा के अनुसार डाल सकते हैं। भुना हुआ जीरा का पाउडर एक चम्मच और आमचूर पाउडर एक चम्मच। अगर आप लोगों के पास आमचूर पाउडर नहीं है तो आधी लेमन का जूस निकाल के इसमें डालिए। और हरा धनिया एक कप में डाल रही हूँ। हरा धनिया का फ्लेवर मुझे बहुत पसंद है, इसलिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा डाली हूँ। आप लोग थोड़ा कम भी कर सकते हैं, मसाले आप लोग अपने पसंद के हिसाब से भी इसमें डाल सकते हैं। तो चलिए बहुत ही अच्छी तरह से सबसे पहले मिक्स करते हैं। उसके बाद जो है इसके अंदर और कुछ मिलाना है तो आप लोगों को दिखा देते हैं क्या है। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर डालने से जो है ना एक बाइंडिंग अच्छा आता है आलू में। जब समोसे हम तेल के अंदर डालेंगे तो आलू बिखरेगा नहीं, बिल्कुल अपनी जगह पे अच्छे से रहता है। तो इसके लिए जो है कॉर्नफ्लावर डालना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो थोड़ा सा बेसन या फिर चावल का आटा थोड़ा सा डाल सकते हैं इसके अंदर, पर ज़्यादा मैं सजेस्ट करूँगी कॉर्नफ्लावर ही आप लोग डालिए। तो आलू का स्टफिंग तैयार हो चुका है। तो चलिए अभी जो है आटा भी हमारा करीबन 10 मिनट तक अच्छी तरह से रेस्ट हो चुका है। थोड़े से बड़े साइज़ का जो है इसके अंदर से हमको लोई निकाल लेना है। तो सबसे पहले जो है मैं पहले दो लोई निकाल रही हूँ बड़े साइज़ का, और दो लोई निकाल के दो पहले जो है रोटी बेल लूँगी। तो मैं किचन टेबल पे बेल रही हूँ इसीलिए ताकि जो है रोटी का साइज़ जो है मैं थोड़ा सा बड़ा बना सकूँ।
तो जितना बड़ा आप बनाओगे उतना ही आप लोगों का समोसा जल्दी और ज़्यादा बन के तैयार होगा एक ही रोटी में। तो इसको जो है अब आटा लगा के बिल्कुल पतला सा एक रोटी बेल के तैयार कर लेना है। तो ये देख सकते कितना पतला मैंने बेल लिया है। सेम प्रोसेस से मैं जो है और एक रोटी हमको बेल लेना है और इतना पतला ही बेलना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है। तो यहाँ पर जो है हमारा दूसरा रोटी भी बेल के तैयार हो चुका है। अब जो है आलू का जो स्टफिंग हमने बना के रखा था उसको अंदर बहुत ही अच्छी तरह से हमको स्प्रेड कर देना है ताकि चारों तरफ़ से अच्छी तरह से आलू का मसाला लग जाए। तो आलू बहुत ही अच्छी तरह से हमारा स्प्रेड हो चुका है। अभी जो दूसरा रोटी हमने बेल के रखा था उसको जो है ऊपर की तरफ़ से हमको ढक देना है और ढकते हुए जो है इसको साइड का किनारा जो है अच्छी तरह से पैक कर देना है। थोड़ा सा साइड में जो है दबाते हुए पैक करना है और ऊपर से जो है एक बार बेलन की मदद से थोड़ा सा बेलना है। इससे जो है ना थोड़ा सा जो आलू और आटा जो है अच्छी तरह से एक दूसरे में चिपक जाएगा। तो देख सकते हैं हमारा रोटी तैयार हो चुका है। तो चलिए जो है अभी इसको कट्स लगा लेते हैं। आप लोगों को दिखा देते हैं इससे जो है फ्लावर कैसा बनाना है। तो चारों तरफ़ से जो है इसको कट लगा लेना है। बिल्कुल एक चौकन शेप का हमको रोटी पहले बना लेना है। तो ये देख सकते हैं और साइड का जो है ना इससे भी आप लोग छोटे छोटे फ्लावर या फिर ट्विस्ट समोसा बना सकते हैं। तो आप जो है बिल्कुल पहले थोड़ा थोड़ा शेप दे देना है। कितनी साइज़ बड़ा या छोटा आप लोग बनाना चाहते हैं उस हिसाब से कट्स लगा लेना है। तो छोटे छोटे क्यूब्स के आकार में जो है कट करना है। तो यहाँ पर मैं चारों तरफ़ से चार चार ही कट कर रही हूँ। तो देख सकते हैं कितना अच्छा जो है छोटे छोटे हमारा क्यूब्स तैयार हो चुका है। तो चलिए फ्लावर किस तरीके का बनाना है वो दिखाते हैं। थोड़ा सा हाथों में जो है पानी लेना है, पानी से जो है बहुत ही अच्छी तरह से चिपक जाएगा। फ्राई करते वक्त बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। तो एक किनारा पहले जो है दूसरे किनारे में अच्छी तरह से मिक्स करना है। उसके बाद जो है इसको पीछे की तरफ़ से पलट देना है और पलटते हुए जो है इसको दोनों को मुँह को चिपका लेना है। बस थोड़ा सा ही पानी की ज़रूरत होता है, बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत भी नहीं होता है। तो देख सकते हैं ये बिल्कुल फ्लावर जैसा लग रहा है ना, कितना खूबसूरत। तो अभी जो है इसी सेम प्रोसेस से मैं बाकी जितना भी है वो सब तैयार कर लेते हैं। सभी फ्लावर समोसा हमारा तैयार हो चुका है। आप लोग जो है इसको घर पे ज़रूर एक बार ट्राई करिए। तो अब बारी है इसको फ्राई करने की। तो मैं कढ़ाई में जो है अभी तेल डाल रही हूँ। तेल की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा नहीं और हाई मीडियम फ्लेम पे इसको गर्म कर लें। एक एक करके सभी समोसे को तेल के अंदर अभी डाल देना है। डाल के जो है इसको गैस को मीडियम हाई फ्लेम करते हुए अभी जो है इसको फ्राई करना है। जब तक इसका कलर बिल्कुल लाइट गोल्डन कलर ना आ जाए तब तक फ्राई करना है। देख सकते हैं इसका कलर जो है बिल्कुल लाइट गोल्डन कलर आ चुका है। तो मैं इसको गर्मा गर्म सर्व करती हूँ। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर करना। अपनी फैमिली फ्रेंड में वीडियो को ज़रूर शेयर करना। अगर न्यू फ्रेंड हो मेरे चैनल पे आप चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलेंगे इसी तरीके का रेसिपी के साथ। अल्लाह।